कि दोस्टो हर वैक्ति हमेशा स्वस्थ रहना चाता है वह नहीं चाहता कि मैं विमार पढ़ेंगें वह लेकिन आज केंड़का खौनपान जो है किसी को diabetes है किसी को heart की problem मतलब कोई ना कोई विमारी उनके शेरी में लगे रहती है और आजकल तो पुरुषों में नपून सकता की शिकायक इतनी बढ़ती जा रहे हैं इतनी बढ़ती जा रहे कि पूचो मत हर व्यक्ति आज नपून सकता की तरफ जा रहा है क्यों जा रहा है क्योंकि आजकल दोस्तों टैंशन है इतनी है इतना स्ट्रेस से लाइफ में कि व्यक्ति परिशान होता है कि यार कैसे अपना घर चलाओं तो वो इस टैंशन से ख्री होगा जब अपनी लाइफ के बारे में सोचेगा ना और दोस्तों यदि कोई व्यक्ति पह हमारे गुपतांग में पढ़ता है जहां दोक्तों हमारे पैनिस पर पढ़ता है हमारे पैनिस में जान खतम कर देता है जहां दोक्तों यह जो टेंशन है ना इसका सीधा सर हमारे पैनिस पर जाता है व्यक्ति की इच्छा खतम हो जाती है व्यक्ति को मन नहीं करता है व्यक्ति केली बच्छा हो जवान ऊचाए बुड़्ड आदमिंग कोई ना कोई बिमारी इसको लगे आती है तो दोस्तो इए इरफ क्या बिमारी आम से दूर हो जाते हैं तो क्या एसे पॉइंट से देली डबा कर अपनी इमृटि को स्ट्रॉंग कर सकते हैं ना कि हमें भी जी बिमारीय ना लगें चाहे यह गैस की समस्य हो चाहे मर्दाना कमज़ोरी ओग्स लेडज प्रप्रॉब्लम हो कोई भी भी बिमारीय लगे ही लिए और आप यदि कहते में स्वश्त हूं ने एक बारी इन पॉइंट्स को दबा लेना और मैंगनें फिर देख है तो कभी भविश्य में आएंगी नहीं क्या बात करें कौन से पॉइंट से जिनको पहले हमें प्रेशर देना है दोस्तों टोटल पांच पॉइंट है जिन पर हमें महिने में एक बारी यदि हम उनको प्रेशर देते हैं न और शेरी की कई भीमारियां ठीक हो जाएंगे मैं को गारंटी दे का कहता हूं अगर आपने कई अनुसार इनका इस्तमाल कर लिया तो यकीन आपके शरील सही हो जाएगा आप हमेश्या निरोगी रहेंगे क्या बात करें कौन से पॉइंट है देखिए पहला पॉइंट पड़ेगा इंडेक्स फिंगर फॉइंट जॉइंट स इसी के निचे आ एंगे सांध में जैन के पौन्हे में दोस्तों इस पॉइंट का नाम है यलिए यलैष तीसरा पॉइंट दोस्तों में मेट फिंगर मा आएंगे से ड में देखेंगे यह वाला पॉइंट इस पॉइंट का यलिवर्द पॉइंट का नाम दोस्तों SP6 स्प्लीन 6 लाइस पॉइंट के बैक सार में आगे तो आध थम यह पॉइंट पड़ेगा इस पॉइंट का नाम दोस्तों स्प्लीन 6 इतने जबर्दस पॉइंट है यदि आपने महिने में एक बारी भी इन पॉइंट को दो दो मिनिट के लिए दुनों हाथों में तो आपका शरीर निरोगी रहेगा कभी आप बिमार में पड़ेंगे और यदि कोई बिमारी है तीरे दीरे ठीक होने लग जाए इतने पॉइंट को इस्तवाल कर लोगे न तो यकीन मानना आपकी कम से कम शरीड की बहुत बीमारी दूर हो जाएंगे आपको कब्स की समस्च्य कब्स थेक हो जाएग घ्राइगी शूगर की बिमारी शूगर ठीक हो जाएगी हाट की प्रॉब्लम हाट हो जागा मर्दाना देले देवाएंगे इस तरीके से दो से तीन मिनट डीप प्रेशर देकर ऐसे सभी पॉइंट करेंगे इधर भी और इधर भी कमेरा अगर मेरेन एक प्रेटमेंट प्रेटमेंट मेरे आपना शेरीड निरोगी रखना है या बेकार रखना है या बात करेंगे मैगनेट थेरपी में इसे कौन सी मैगनेट है इसको लगाकर हम इस प्रॉब्लम से जल्दी चुटकाराब पासकते हैं दोस्तों इसके लिए यह तरसे येलो और एक तरसे दोस्ते यह वाइट और लेंगे दोस्तों सेम पेपर टेप अब स्काराइब में वाइट देखेंगा पहले बात करेंगे एलाइपो इसके पर हमने यह लगा देए तरीके याब 11 पे भी हम इस तरीके से लगा देंगे मैब बात करेंगे 23 नोरा इसकी तकष करा देंगे लिवर infrastr सीष श्रीकति चांब हमck llesे लिए निकагंड अच्छ करा देंगे से इस त्रिकेसे दोनगे मैं इक बार ही और यहां बậंच संदरों 15 दिन जैसे आपको टाइम मिलें लगा लो मैंने में आपका शरीड निर्योग रहेगा से ब्रेड का संद्रौनिन यह रेगा हाट aún लाइक करें शेर करें चैनल पर पहली बार सस्क्राइब करने ना भुलें नमस्कार दोस्तों फिर मिलूंगा आप से किसी नहीं वीडियो पर किसी नहीं टॉपिक पर नमस्कार